वेल्कम टू माई यूटीब चैनल इस मी संजीबे आप लोगों का बहुत बहुत धन्यबाद मेरे इस यूटीब चैनल पर आने के लिए सबसे पहने मैं बताऊंगा कि मैं इस वीडियो को क्यों शूट कर रहा हूं क्योंकि कोरोना के समय में देखा जाएं तो स्कूल हो कॉले यह से मैं भुगोल की सभी विशयों पर वीडियो डाल कर मैं सभी छात्रों और छात्रियों को बीच में वीडियो देना चाता हूं और मेरा शिक्षा को और भी सभी के बीच में ले जाना चाता हूं तो सबसे पहले आज हम इस वीडियो में बात करेंगे आर्थ क्वेप के बारे में आर्थक्विक वेब क्या होता है उसके बाद हम बताएंगे सिस्मोलोजी क्या होता है ओरिजीन इसका एबंग सिस्मिक वेब के बारे में हम भी बताएंगे सबसे पहले आर्थक्विक वेब क्या होता है जालेंगे आर्थक्विक वेब वेब होता है जो आर्थक्विक से उत्पन होता है आर्थक्विक वेब मतलब आर्थक्विक से उत्पन हुए वेब को कहता है आर्थक्विक कहां से वेब उत्पन होता है focus focus क्या होता है focus ओप प्लेस होता है जिस प्लेस से आर्थक्वीक का ओरिजिन होता है उस स्थान को और उस प्लेस को कहते है focus focus से ही energy release होता है और उस energy वेब में convert हो जाता है तो यह है आर्थक्वीक वेब इसके बाद होता है सिस्मोलोजी, सिस्मोलोजी क्या होता है सिस्मो प्लास लोजी, सिस्मो प्लास लोजी दो सब्दों से बना है सिस्मोलोजी, सिस्मोलोजी क्या है सब इसके बाद होता है आर्थ कोई वेब कैसे ओरिजिन होता है हमने पिछले वीडियो में देखा था क्या है फोकस क्या है और एपी सेंटर क्या है अब हम देखेंगे इसका ओरिजिन कैसे होता है आर्थ कोई का आर्थ कोई ग ओरिजिन होता है उस पलेज को कहते हैं फोकस focus से ही sudden elastic energy release होता है और उस energy wave में convert होकर चारो तरब फैल जाता है और उसे से ही बनता है earthquake wave earthquake wave तो इस कैसे origin होता है origin होता है sudden release of energy कहाँ release होता है focus पर यह वो focus से ही तरंगों की उत्पत्ति होती है इसके बाद हम बात करेंगे seismic wave क्या होता है seismic wave हम मैंने पिछले भी बोला था seismic wave वो wave होता है जो आतकोई के दोरान उत्पन होता है focus से और focus पितिवी के surface से नीचे होता है 700 km के बीच में focus रहता है किसी भी की depth में तो seismic wave क्या होता है वो wave जो आतकोई के दोरान उत्पन हो उसको seismic wave कहता है, इस wave का चित्रा आप देख सकते हैं, किस तरीके से wave एक model है, इसके बाद हम देखेंगे, seismic wave इसको दो category में बिभाजित किया जा सकता है, पहला तो है body wave, second है surface wave, तो wave को उसका location के अनुसार उसको दो भागों में बिभाजित किया जा सकता है, body wave and surface wave, body wave क्या होता है, body wave ओ वेब होता है, जो focus से generate होकर, focus से उत्पत्ति होकर, पिथिवी के body, अत्तर पिथिवी के अंदर ही चलता है, उस wave को body wave कहता है, और surface wave किसको कहता है, जो surface वेब किसको कहता है, जो surface वेब की भूपिष्ट, पिथिवी के surface के उपर जो wave चलता है, उसको surface wave कहत इसके बार हम देखेंगे कि body wave को दो भागों में विभाजित क्या जा सकता है फिर से primary wave और secondary wave primary and secondary primary husbandry primary cube हम जानते है जो focus से wave उत्पन होता है और चारों दिशा में फैल जाता है और PTV के जो surface होता है वो आपर हर एक model एक station होता है conscious station seismic station होता है वो आपर एक instrument रखा जाता है उस instrument को नाम है seismograph वो seismograph record करता है seismic wave को तले वो जो instrument seismograph वो पहला जो seismic wave को record करता है इसको कहते है primary wave अर्था primary wave surface में सबसे पहला पहुचता है इसलिए इसको कहते है कि इसको primary wave secondary wave किसको कहते है secondary wave primary wave की पहुचने की 4-5 second बाद secondary wave जाके पहुचता है तो इसलिए इसको secondary wave इसको primary wave तो primary and secondary wave को classification किया है on the basis of arrival of time पहुचने की समय के अनुशार सबसे पहले primary wave and secondary wave पहुचता है तो यह प्रशन उठता है क्यों primary wave सबसे पहले पहुचता है primary wave सबसे पहले इसलिए पहुचता है क्योंकि इसका spread जादा है किसे न secondary wave से जादा है तो यह सबसे पहले पहुचता है इसका और एक कारण है जो इहापार है मैं उसको बात में बताऊंगा secondary wave की जो spread इससे कम है गती है इससे कम है इसके बाद primary wave एक longitudinal wave होता है longitudinal wave क्या होता है वो wave जिसका direction होता है ऐसा longitudinal तो इसको कहता है longitudinal wave and transverse wave होता है अगर देखे तो यह से तो up, down, up, down, up, down तो इसको transverse wave and longitudinal wave एक दो concept मैं पिछले जो board है उसमें समझाओं का अच्छे तरीके से और है और एक चीज़ है वेप का direction होता है सभी वेप का direction होता है एक दीक होता है और जिस दीक से जाता है और उसी दीक उसी direction में vibration भी होता है मतलब अगर कोई rock अगर कोई rock के body body of rock वेप डिरेक्शन वेप पास करचे उसके भीतर से जा रहा है तो वह vibration होके जाएगा तो longitudinal wave का vibration का direction उसका वेप के direction से parallel है और थात vibration का direction उसका वेप का direction से parallel है और transverse wave का इसका A है wave direction और उसका vibration का direction perpendicular है 90 degree तो इसको transverse wave कहता है और थात उसका wave का direction और उसका vibration का direction के साथ 90 degree कोन बनता है इसलिए इसको transverse wave कहता है उसके बाद primary wave को RP wave कहता है क्योंकि एक primary P for primary तो इसको primary wave कहता है secondary wave S for secondary wave for S wave primary for P secondary S wave इसके बाद primary wave को sound wave कहता है साउंड की जो characteristic है उसका जो features है उसके साथ primary wave का features same होता है light wave का जो features होता है secondary wave के साथ same होता है तो इसको light और sound wave कैसे चलता है longitudinal light wave transverse उसके बाद हम देखेंगे कि primary wave अगर उसका चलने का गती देखा जाए तो उसका गती density के साथ relation है कैसे relation है अगर primary wave चलेगा तब अगर primary wave का velocity जादा है तो इसका मतलब है जो rock है material है उसका density भी ज्यादा है तो पी wave एस wave और एल वेब ए तीन वेब अगर उसके velocity जादा है तो समझना होगा कि वह पर rock की density भी ज्यादा है density मतलब पार स्कॉर्ड एरिया में कितना मास है उसका ही मतलब होता है density मतलब density ज्यादा होगा तो primary secondary and surface wave का velocity ज्यादा होगा primary wave तीन स्टेट में जा सकता है तीन स्टेट क्या होता है एक होता है solid liquid and gaseous तीनों स्टेट में जा सकता है मतलब ptv के जो आर्थ होता है उसका अंदर से आसानी से जा सकता है परंतु secondary wave केबल मात्र solid state में जा सकता है तो secondary wave केबल मात्र solid wave में जा सकता है क्यूं क्यूंकि ये wave solid state में इसका spread जादा होता है liquid में कम होता है इसके बाद हम देखेंगे surface wave इसको love wave भी कहते है और इसको L love L L for L wave और इसको destructive wave कहता है क्यूंकि इसको destructive wave कहता है क्यूंकि इसका जो direction इसका velocity इस सभी नीवह करता है surface की rocks इसके उपर इस सब destructive क्यों surface की उपर चलता है surface की उपर इस सब natural and artificial landscape रहता है तो इसके कारण ही जो building होता है dam होता है reservoir होता है वह सब तूट जाता है और बहुत नुक्सान होता है इसलिए इसको destructive wave कहता है surface wave को इसलिए destructive wave कहता है इसके बाद हम जानेंगे क्या frequency क्या होता है और frequency हम देखेंगे तो इसको high frequency primary wave को high frequency secondary को medium frequency और surface को low frequency हमने लिखा है तो क्यों लिखा है सबसे पहले जाना जरूरी है frequency क्या होता है frequency होता है पुन्रवित्ति मन इस जगा पे देखू कितना दाग है ज्यादा है इसके बाद कम है इसके तुलना में कम है और इसमें तो बहुत ही कम है तो हमने इसलिए लिखा कि high जेतु इसका number ज्यादा है high frequency मने पुन्रवित्त्री और medium frequency इसको कहते है और low frequency इसलिए इसको low frequency इस पॉर low frequency इस फॉर medium इस वेब प्राइमरी वेब हाई फीकुएस तो मैं फिस एक बार बता देना चाहता हूँ तो हमने क्या के बताया सिसमोलोजी उसका ओरीजीन आठकी का ओरीजीन सिस्मिक वेब प्राइमरी सेकेंटरी सरफेस वेब के बारे में बताया और उसका क्या आप श्यार किजी, नमस्कार